Hello everyone, I welcome you all to Studyniti. कैसे हैं आप सब लोग? और आप सभी का स्वागत है इस चैनल पे जिसमें हम बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस करते हैं, बहुत अच्छा अच्छा कंटेंट करते हैं डेली बेसिस पे। तो आप में से जितने भी लोग अभी अवेलेबल हैं, सभी को जो जो आज सेलिब्रेट कर रहे हैं, मेरी तरफ से मेरे भाइयों और बहनों को हैप्पी रक्षाबंधन। भगवान करे कि आपका सिलेक्शन बहुत जल्दी हो, आपके साथ लाइफ में बहुत अच्छा अच्छा हो, एंड आपकी एक बड़ी बहन या छोटी बहन जो मर्जी मान लो, उसके होने के नाते आपको बहुत सारी बेस्ट विशेस और आपको बहुत सारी बधाइयाँ, एंड भगवान सब अच्छा अच्छा करे आपके साथ। ठीक है? Am I audible, am I visible, clear हूँ मैं? बता दो एक बार सब लोग। गुड आफ्टरनून, गुड आफ्टरनून, मैं बहुत अच्छी हूँ, आप कैसे हो? Thank you Anjali, thank you. बस जस्ट अभी आपकी क्लास लेके मुझे जाना है सेलिब्रेट करने के लिए, तो I thought कि रेडी होके ही आते हैं ना, आज कुछ डिफरेंट भी होना चाहिए। तो आज की क्लास में हम लोग करने क्या वाले हैं, हम लोग मेंस का जेवलिन थ्रो करने वाले हैं। अब जेवलिन थ्रो इस क्लास का नाम क्यों रहा, आप में से बहुत सारे बच्चों को पता होगा, और जिसको नहीं पता क्यों नहीं पता, क्वेश्चन मार्क लगाओ, है ना। तो क्योंकि हमारे इंडिया के बहुत एक इंडिया के लिए बहुत एक प्राउड मोमेंट हुआ है, क्योंकि नीरज चोपड़ा जी ने अभी वर्ल्ड चैंपियनशिप जीती है, गोल्ड मेडल लिया है, एंड जेवलिन थ्रो में बहुत अच्छा करते आ रहे हैं, तो उन्हीं को ही उन्हीं की सक्सेस को आज सेलिब्रेट करते हुए हमने क्लास का नाम रखा है मेंस का जेवलिन थ्रो। और इससे I want कि आप भी एग्जामिनेशन में इसी तरीके से परफॉर्म करके आओ कि आप भी अपने माउस को एक जेवलिन थ्रो, जेवलिन की तरह समझो और अच्छा अच्छे से माउस को क्लिक कर करके आंसर्स करके आओ, ताकि आप भी सिलेक्ट हो जाओ, गोल्ड मेडल जीत जाओ। आज की क्लास में हम करने वाले रिवर्स सिलॉग्स, जिसकी डिमांड थी, लो आ गया। एक पेंटागन और हेक्सागन की कंसेंट्रिक seating arrangement करने वाले हैं, ठीक है। कंसेंट्रिक रहेगी पेंटागन हेक्सागन, आज से पहले आपने नहीं की होगी कहीं पे भी। डायरेक्शन सेंस आप में से एक जने ने बोला था कि मैम डिग्री बेस्ड करा दो, तो डिग्री बेस्ड आज हम करेंगे, एंड डेटा सफिशिएंसी के कुछ क्वेश्चंस करेंगे, ठीक है। Happy Rakshabandhan, thank you, thank you, thank you, happy Rakshabandhan. Okay, अब देखेंगे यहाँ पे मेंस का कंटेंट। आप यहाँ से तो क्लास में आके प्रैक्टिस करते ही हो, लेकिन आप बोलते हो कि मैम होमवर्क दो, तो रॉकेट मैगजीन हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे अवेलेबल है, जिसके अंदर मैंने आपको मेंस के बहुत सारे क्वेश्चंस दिए हैं। 500 प्लस क्वेश्चंस हैं, यानी कि 100 सेट्स इसके अंदर हैं।
जिसमें puzzle seating arrangement, miscellaneous, critical reasoning सब चीजें कवर हो रही हैं। रॉकेट मैगजीन के नाम से आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप में पीडीएफ सेक्शन में ये फाइल मिलेगी। जब भी रोज, अ, मेंस की क्लास करते हो तो क्वेश्चंस इसमें से प्रैक्टिस कर लिया करो, आपको इस टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएगी। Studyniti ऑफिशियल पे लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अच्छा, अब सभी बच्चे बताएंगे आज की क्लास का, आज की क्लास का जो, अ, जोश बरकरार है या नहीं है, बताओ फटाफट से। Thank you Farhat. बरकरार है या नहीं है जोश? करें स्टार्ट? हाउस द जोश? ओके, चलो जी स्टार्ट करेंगे रिवर्स सिलॉग से। मैं आपको दो तीन मिनट दूंगी क्वेश्चन को, अ, पढ़ने के लिए, समझने के लिए, जिससे हो जाए वेल एंड गुड, जिससे नहीं हो, सॉल्व नहीं हो पाता है कोई बात नहीं, जैसे मैं करवाऊंगी वैसे कर लेना। ये पहला क्वेश्चन आपके सामने है, ए, Hindi यहाँ पे नहीं हो पाई है कोई बात नहीं, लेकिन आप पढ़ लो यार, अ, सिलॉग्स तो English में भी हो जाते हैं। दो तीन मिनट लो और, अ, फटाफट से इसको पढ़ लो, ठीक है। और जब हो जाए तो मेरे को डन बता देना, मैं आपका स्टार्ट करवा दूंगी। कोई डाउट है तो यहाँ पे पूछ लेना। मैम आप डेली टारगेट दे दिया करिए, ऐसे इतने क्वेश्चंस करने हैं रॉकेट मैगजीन के। देखो डेली बेसिस पे रॉकेट मैगजीन के आपको miscellaneous दो से तीन सेट करने हैं, पजल सीटिंग अरेंजमेंट के दो से तीन सेट करने हैं, इतना आप लेके चलो तो हो जाए तो वेल एंड गुड, उससे ज्यादा हो जाए तो भी अच्छी बात है। मिनिमम मैंने आपको बता दिया। Good afternoon, ma'am. The course is excellent. No paid course offer this type of content, but explaining slowly when you are solving the question, you are like speed I like Rocket Magazine. देखो मैं उस तरीके से एक्सप्लेन करती हूँ जिस तरीके से हमारा ज़्यादा टाइम भी वेस्ट ना हो और हमारे क्वेश्चंस भी हो जाए सारे कवर अप। लेकिन अगर आपको लगता है कि क्वेश्चन आपको समझ नहीं आ रहा तो आप साथ साथ में मुझे बता दिया करो कि मैम ये क्वेश्चन समझ नहीं आया, इसको वापस से एक्सप्लेन कर दो, तो मैं वापस से भी एक्सप्लेन कर दूंगी। रॉकेट मैगजीन बेटा Hindi में नहीं आएगी। देखो यहाँ पे रिवर्स सिलॉग्स का क्या कॉन्सेप्ट लगता है, हमारे पास दिए हुए हैं कुछ पांच स्टेटमेंट्स और उसके कंक्लूजन्स। हमें देखना है कि कौन से जो कंक्लूजन है वो सेटिस्फाई हो रहे हैं स्टेटमेंट से, यानी कि हम लोग जो डेली सिलॉक्स करते हैं उसमें स्टेटमेंट ऊपर होती है, डायग्राम बनाते हैं और उससे कंक्लूजन को हम मैच करते हैं। इसमें आपको करना वही है, इसमें आपको स्टेटमेंट से डायग्राम बनाना है और उसके बाद कंक्लूजन चेक करने हैं। लेकिन बात यह है कि आपके पांच डायग्राम बनेंगे, ठीक है। पांचों डायग्राम में से जिसके दोनों कंक्लूजन सही हो रहे होंगे वो हम लोग टिक कर देंगे। और यही पूछा है कि लॉजिकली फॉलो कौन सा करता है, तो हमें वो चीजें देखनी है। अब यहाँ पे एक चीज ध्यान रखने वाली होती है, जब भी हम लोग रिवर्स सिलॉक्स करते हैं ना, तो यहाँ पे मोस्ट ऑफ द केसेस में एग्जामिनर आपको पॉसिबिलिटी वाला केस देता है, क्योंकि मो-, अ, अभी जो करंट सिनेरियो चल रहा है उसमें पॉसिबिलिटी वाला केस, ओनली अ फ्यू वाला केस और कैन नेवर बी कैन बी वाला केस काफी ज्यादा ट्रेंडिंग में है सिलॉक्स के अंदर। तो उस चीज में हम लोगों को स्टेटमेंट सारी बनानी ही पड़ती है। लेकिन अगर डेफिनेट केस आ जाता है ना कभी, जैसे पॉसिबिलिटी पॉसिबिलिटी है ना, डेफिनेट केस कभी भी आ जाता है, तो आप हमेशा ये देखेंगे अगर आपके पास स्टेटमेंट पॉजिटिव है स्टेटमेंट पॉजिटिव है तो उसका कंक्लूजन भी पॉजिटिव ही होगा, कंक्लूजन भी पॉजिटिव ही होगा। यानी अगर स्टेटमेंट में नो नहीं यूज किया गया तो कंक्लूजन में भी नो वाला डेफिनेट केस गलत होगा। जैसे वो बोल बोल देता है some pants are shirts, some shirts are lining, ऐसे करके बोल देता है। तो अगर कंक्लूजन में देता है no shirt is lining, definite case है, पॉसिबिलिटी वाले केस की बात मैं नहीं कर रही हूं। अगर डेफिनेट केस है तो अगर नो ऊपर भी नहीं आया स्टेटमेंट में तो कंक्लूजन में भी नो नहीं आएगा, ठीक है। अगर स्टेटमेंट में नो आता है, स्टेटमेंट में कहीं पे नो सम नॉट आता है, डेफिनेट केस की बात कर रही हूं, तो हम लोग कंक्लूजन में भी कंक्लूजन में भी नो सम नॉट देखेंगे। यहां से आप कंक्लूजन देख लो, नो सम नॉट आ रहा है तो आपकी स्टेटमेंट में भी नो सम नॉट होना चाहिए। इस तरीके का डेफिनेट केस मैं बता रही हूँ। ये चीजें आपको सबको क्लियर हो गई है? बेसिक कॉन्सेप्ट एक बार फटाफट से बता देंगे, क्या सभी को बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर है? ठीक है, सबको बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर है। अब आते हैं हम लोग पॉसिबिलिटी वाले केस में। पॉसिबिलिटी वाला केस, जैसे ये वाला केस है, जैसे ये वाला केस है, इस केस में देखो आपको पॉजिटिव स्टेटमेंट दिख रही है, आपको पॉजिटिव दिख रही है। आप कोशिश करेंगे कि आप पॉजिटिव स्टेटमेंट से ही शुरू करेंगे। जब आपको कंक्लूजन दोनों पॉजिटिव दिख रहे हैं तो आप कोशिश करेंगे कि आप पॉजिटिव स्टेटमेंट से शुरू करेंगे, लेकिन स्टेटमेंट हमें सारी चेक करनी है क्योंकि पॉसिबिलिटी वाले केस में कुछ भी हो सकता है, बन भी सकता है, नहीं भी बन सकता। डेफिनेट केस का मैंने आपको बता दिया। देखो अब यहाँ पे देखो नो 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 नो, सिर्फ एक ये जो है हमारे पास स्टेटमेंट, ये पॉजिटिव है। हम लोग स्टार्ट यहां से करेंगे, इस स्टेटमेंट को सॉल्व करेंगे। अगर इससे आंसर आ जाता है वेल एंड गुड, नहीं आता तो बाकी चारों भी सॉल्व करेंगे, ठीक है। और अगर मुझे कुछ डायरेक्ट दिख रहा है कटता हुआ तो डायरेक्ट भी मैं काट दूंगी, जैसे मैं करके बताती हूँ आपको, थोड़ा सा करेंगे तो समझ में आएगा। कंक्लूजन में हमारे पास पॉजिटिव कंक्लूजन है, पॉसिबिलिटी वाले सबको दिख रहे हैं। पॉजिटिव का मतलब होता है जिसमें नो का यूज नहीं होता, पॉजिटिव का मतलब होता है जिसमें नो का यूज नहीं होता। आप में से सभी बच्चों को रिक्वेस्ट है, अगर आपके कोई भी ग्रुप्स हैं, ग्रुप्स में शेयर कर दो ताकि बाकी बच्चे भी ज्वाइन कर ले जिनको आज की क्लास का पता नहीं था कि बारह बजे होगी, ठीक है। फटाफट से जाके ग्रुप्स में डाल दो, बाकी बच्चे भी ज्वाइन कर लेंगे। हम लोग फिफ्थ से चेक करेंगे क्योंकि ऊपर हमारे पास कंक्लूजन पॉजिटिव है, इसलिए हम स्टार्ट पॉजिटिव से करेंगे। नहीं होगा तो ऊपर नेगेटिव से भी बन सकता है, ये मत समझना कि नेगेटिव से नहीं बन सकता, बन सकता है। देखो स्टार्ट करेंगे, बोलता है some bag are shirt is a possibility, some pant are bag. इसने पैंट और बैग को कनेक्ट किया, बैग और शर्ट को कनेक्ट किया, ठीक है। यहां से बनाएंगे सम शर्ट आर टाइज, कुछ शर्ट जो है वो टाइज हैं, some bag are ties, all pant are shirt, all pant are all pant are shirt, ठीक है। अब कंक्लूजन चेक करेंगे, some bag some bag being shirt is a possibility. तो क्योंकि नेगेटिव रिलेशन नहीं है, पॉसिबिलिटी बन सकती है। इसका जो सर्कल है थोड़ा सा बड़ा कर दो, कोई दिक्कत तो नहीं आएगी, तो बन सकती है possibility. Some pants are being bag is a possibility, कुछ पैंट बैग बन जाएगी, ऐसी पॉसिबिलिटी है, बना के देख लो। देखो ले लो जी, क्या कुछ भी स्टेटमेंट गलत प्रूव हो रही है? हम लोग बैग को भी पैंट से कनेक्ट कर सकते हैं, मतलब ये पॉसिबिलिटी भी बन रही है। दैट मींस फिफ्थ तो बन ही रहा है, फिफ्थ तो बन ही रहा है। अब आंसर आपका डी या फिर ई में से हो सकता है। जब आपने चेक कर लिया कि मेरा फिफ्थ आंसर बन रहा है तो आंसर डेफिनेटली डी या ई में से होगा, बाकी के ऑप्शंस आपके लिए सिग्निफिकेंस रखेंगे ही नहीं। अगर मैं फोर्थ को चेक करूं, क्योंकि हमारे पास ऑप्शन में फोर्थ है, यहाँ पे ऑप्शन से खेलना भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ध्यान रखना। सम शर्ट आर टाइज, कुछ शर्ट टाइज हैं। यहाँ पे देखेंगे आपको डायग्राम बनाने की भी जरूरत नहीं है। इसने पैंट और बैग को सम का रिलेशन दिया, लेकिन यहाँ पे बोल रहा है no pant is a bag. यहाँ पे बोल रहा है some pant or bag is a possibility, यहाँ बोल रहा है no pant is a bag. तो अगर no pant is a bag है तो सम हो सकता है पॉसिबिलिटी में भी, सम नहीं हो सकता ना। मेरे को फटाफट से बताओ, इसका बिना डायग्राम के आपको ये चीज समझ में आई? Thank you Vaishnavi. आपको बिना डायग्राम के ये चीज समझ में आई कि यहाँ पे अगर उसने no pant is a bag दे दिया तो ये पॉसिबिलिटी वाला केस गलत हो गया, और अगर एक कंक्लूजन ही गलत हो गया तो ऊपर वाला भी हम कंसीडर नहीं करेंगे। बता दो एक बार मेरे को फटाफट से। इसमें भी देखो no pant is a bag आ गया, कैंसिल हो जाएगा, इसमें नहीं आया, इसमें आ गया, तो ये तीन तो कैंसिल ही हो गए इसको देखते हुए। पॉसिबिलिटी वाला केस पैंट और बैग का बन ही नहीं सकता। अब बचता है दो, दो तो गलत है ही है, लेकिन मैं आपको फिर भी बना के बता देती हूँ। इसने बैग और शर्ट का बोला था, all shirt are tie, no bag is tie, all pant are shirt. लो जी, अब बताओ बैग और शर्ट का कोई रिलेशन नहीं बन सकता, पैंट और बैग का भी कोई रिलेशन नहीं बन सकता, सेकंड भी गलत हो जाएगा। क्या सभी को कंक्लूजन स्टेटमेंट देख के समझ में आ गया कि हमने कैंसिल क्यों किया है? अगर किसी को कोई चीज समझ नहीं आई है तो मुझसे अभी पूछ लो, मैं रिपीट कर दूंगी, जल्दी से पूछ लो। सबको समझ में आ गई तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई, ओनली फाइव। ठीक है, आपको यहां से देखना है, अगर नो वाला रिलेशन मुझे इसका दिख गया तो ये पॉसिबिलिटी कभी बन ही नहीं सकती। तीन ऑप्शंस तो सीधे सीधे कैंसिल हो गए थे, डायग्राम बनाने की भी जरूरत नहीं पड़ी। समझ आ गया सबको? नेक्स्ट क्वेश्चन करें, देखेंगे। दो मिनट का टाइम दे रही हूँ, सॉल्व करो, फिर मैं करवाती हूँ आपको। विदाउट डायग्राम नहीं, जहां पे डायग्राम की जरूरत पड़ेगी शिवांगी वहां पे डायग्राम बनाएंगे, जहां पे जरूरत नहीं पड़ेगी वहां पे नहीं बनाएंगे, क्योंकि यहाँ पे no pant is a bag आ गया था, इसलिए पैंट और बैग का रिलेशन नहीं बन रहा था, इसलिए मैंने डायग्राम आपको नहीं बनवाया। जहां पे जरूरत पड़ेगी हम लोग डायग्राम बनाएंगे। एक बार मुझे बता दो किसी को कोई डाउट तो नहीं है? जिसका हो जाए आंसर्स दे देना मुझे, ठीक है? जैसे जैसे होता जाए वैसे वैसे आंसर्स देते जाना। देखो बोलता है सम डॉग्स आर रैट्स, कुछ डॉग जो है वो रैट हैं। All cat being dog is a possibility. यहाँ पे तो डेफिनेट स्टेटमेंट है, यहाँ पे पॉसिबिलिटी है, लेकिन दोनों पॉजिटिव है, दोनों पॉजिटिव है, तो आप ऐसा स्टेटमेंट यहाँ पर ढूंढो जो पूरा पॉजिटिव हो। पूरा पॉजिटिव स्टेटमेंट यहाँ पे कोई भी नहीं है, कोई बात नहीं। बोलता है सम डॉग आर रैट, कुछ डॉग रैट हैं। अगर कुछ डॉग रैट हैं और ये स्टेटमेंट में बोलता है no rat is a dog, तो क्या ये बन सकता है? बता दो मेरे को एक बार। अगर वो बोलता है no rat is a dog, तो क्या कुछ डॉग रैट बन सकते हैं? नहीं बन सकते। No rat is a dog और कहीं है, no rat is a dog और कहीं नहीं है, तो एक तो कैंसिल हो गया option number one. Option number one cancel हुआ तो ऑप्शन नंबर ए भी कैंसिल हो गया। अब बोलता है all cat being dog is a possibility. All cat being dog is a possibility अगर वो बोलता है तो डेफिनेटली कैट और डॉग में कोई भी नेगेटिव रिलेशन नहीं होना चाहिए, इसमें नो जैसा वर्ड नहीं यूज होना चाहिए, तभी बनेगा ना। यहां पे बोलता है no cat is a dog, no cat is a dog. इसने दो स्टेटमेंट्स में बोला कोई भी कैट जो है वो डॉग नहीं है, तो क्या ये बन सकता है all cat being dog is a possibility? नहीं बन सकता। आपका option number two, option, uh, statement two, statement four भी कैंसिल हो गई। इससे आपके पास ऑप्शन नंबर बी भी कैंसिल हो गया, ऑप्शन नंबर डी भी कैंसिल हो गया। अब आपको सिर्फ थ्री और फाइव में से देखना है, डायग्राम बना के देखेंगे। बोलता है थ्री को ऑल रैट आर डॉग, सारे के सारे रैट जो है वो डॉग हैं। Some dog are bat, no rat is a cat. Statement में बोलता है, कंक्लूजन में बोलता है सम डॉग आर रैट, कुछ डॉग जो है वो रैट है, तो बाहर से अंदर आएंगे तो सम का लगता है, तो डेफिनेटली पहला कंक्लूजन तो सही हो रहा है। All cat being dog is a possibility, dog का सर्कल बड़ा कर लो, क्या कोई भी स्टेटमेंट गलत प्रूव हो रही है इसमें से? कोई भी स्टेटमेंट गलत मेरी प्रूव नहीं हो रही है, मैं इसका सर्कल बड़ा भी कर लूं तो, तो डेफिनेटली ये पॉसिबिलिटी बन सकती है। हमारे पास ओनली थ्री वाला सही आ रहा है एकदम, है ना। अब ओनली फाइव that means गलत हो जाएगा, लेकिन हम लोग फिर भी डायग्राम बना के देखेंगे। बोलता है अच्छा some dog are rat, no rat is a dog, cancel हो गया। तो आपके पास अगर मैं कैंसिलेशन मेथड से करूं तो एक ही ऑप्शन बच रहा था। अगर मैं कैंसिलेशन मेथड से करूं तो हाँ फिफ्थ भी कैंसिल हो गया बेटा। अगर मैं कैंसिलेशन मेथड से करूं तो फिफ्थ भी कैंसिल हो गया। डायग्राम बनाओ ना बनाओ आपका आंसर सीधा आ रहा था। एक बार मेरे को बता दो सबको विदाउट डायग्राम, विदाउट डायग्राम सबको क्लियर हो गया कि मैंने आपको कैंसिल किस तरीके से करवाए हैं? जल्दी से बता देंगे, अगर किसी को भी डाउट है तो मैं दोबारा क्लियर कर दूंगी फटाफट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। आज रिवर्स सिलॉग्स में आपको कॉन्फिडेंस मैं दिलवाऊंगी, मेरी गारंटी है। मैम स्टेटमेंट और कंक्लूजन सेम हो तो कंक्लूजन सही होगा या गलत होगा? गलत होगा। अगर स्टेटमेंट और कंक्लूजन ऐसा कुछ है, देखो सम रैट आर डॉग, अगर उसने ऐसा बोला स्टेटमेंट में, कंक्लूजन में भी है सम रैट आर डॉग, तो ये गलत होगा। लेकिन ये गलत होगा अगर बिल्कुल सेम हो, लेकिन अगर एलिमेंट्स उल्टे पुल्टे हो, सम डॉग आर रैट, तो सही होगा। बिल्कुल सीधा सीधा हो तो गलत होगा, एलिमेंट्स उल्टे हो तो एकदम सही हो जाएगा, ठीक है। ये चीज आप ध्यान में रखेंगे।
करें ये वाला question? Thank you Pooja, thank you. बोलता है some plants are leaves, at least some roots. At least का मतलब होता है सम ही होता है, ठीक है। दोनों डेफिनेट केस है यहाँ पे हमारे पास, दोनों डेफिनेट केस है और दोनों पॉजिटिव है। अगर पॉजिटिव कंक्लूजन है तो सारी की सारी जो हमारे पास स्टेटमेंट होनी चाहिए, अगर दोनों के दोनों कंक्लूजन पॉजिटिव है तो जो हमारे पास स्टेटमेंट होनी चाहिए वो क्या होनी चाहिए, एकदम पॉजिटिव होनी चाहिए। मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था, if you are having a definite case, definite case अगर है जिसमें कोई भी पॉसिबिलिटी जैसा वर्ड, कैन बी जैसा वर्ड नहीं यूज हुआ है, तो पॉजिटिव स्टेटमेंट ही पॉजिटिव कंक्लूजन देगी। सबको याद था? सबको याद था? देखो पॉजिटिव देगी तो ये वाला तो कैंसिल कर दो, कैंसिल कर दिया। आपके पास तीन है, तीन में से आंसर होने चाहिए। अगर दो और तीन कैंसिल हो गए तो ये वाले ऑप्शंस भी गए, दो और तीन कैंसिल हो गए तो ये वाले ऑप्शंस भी गए, और सॉरी तीन और चार कैंसिल हुए ना, sorry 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 sorry, तीन और चार कैंसिल हुए तो कौन कौन से ऑप्शंस गए, ये वाले और ये वाले, ठीक है। लेकिन अभी मुझे सेकंड को चेक करना पड़ेगा। अब ये मत सोचना सेकंड कैंसिल हो गया तो सेकंड सही नहीं होगा, सेकंड को हम फिर भी चेक करेंगे। पहला अगर बनाएंगे, देखो सम, uh, क्या बोलता है, some plants are leaves, some plant is, some plant, अच्छा इसमें सम प्लांट इज लीव दिया हुआ है क्या, ठीक है, सम प्लांट इज लीव इसमें भी दिया हुआ है, फिर भी देख लेते हैं। Some roots are trees, some root are trees, some trees are leaves, some leaves are plant. बोलता है, क्या बोलता है, some plant are leave, some plant are leave तो सही आ रहा है, सम ट्रीज आर रूट भी सही आ रहा है, सम ट्रीज आर, अच्छा रूट सेम सेम हो गया ना, सेम सेम हो गया ना, एक मिनट रुकेंगे, इसको एटलीस्ट को कैंसिल नहीं करेंगे, सेम सेम हो गया, इसको कंसीडर करेंगे बाद में। बोलता है सम रूट आर लीव, इसमें तो उल्टा है तो सम रूट आर लीव तो नहीं बन रहा, कोई बात नहीं, सम लीव्स आर ट्रीज तो बन रहा है, सम, अच्छा उल्टा बनाना पड़ेगा ना, sorry, some root are leave, some leave are trees, some trees are plants, ये बोलता है। सम ट्रीज आर रूट्स नहीं बन रहा, some plant are leave, some plant are leave भी नहीं बन रहा, सेकंड तो कैंसिल कर दो। फिफ्थ में एक बार फिर भी चेक करके देख लेती हूँ। Some root are trees, some trees are plant, some plant is leave. बोलते हैं some trees are roots, some trees are roots, तो ये तो सही बन रहा है, सम प्लांट आर लीव। अब आप बोलोगे मैम आपने अभी अभी बोला था कि अगर स्टेटमेंट सेम हो तो कंक्लूजन में वो चीज गलत हो जाती है, यही बोला था ना? हाँ हाँ वैष्णवी मैं क्लियर कर रही हूँ, क्लियर कर रही हूँ, मैं क्लियर कर रही हूँ। अभी अभी मैंने ये आपको बोला था कि अगर स्टेटमेंट हमारी बिल्कुल सेम हो तो कंक्लूजन हमारा गलत हो जाता है, अगर बिल्कुल सेम आए, है ना, ये बोला था मैंने। लेकिन आपको इसमें भी देखने को मिल रहा है कि डायग्राम के अकॉर्डिंग हमारे कंक्लूजन सही आ रहे हैं, और इसमें भी देखने को मिल रहा है कि डायग्राम के अकॉर्डिंग कंक्लूजन सही आ रहे हैं। वैसे गलत हो रहे हैं, लेकिन हमारे पास option none of the above भी नहीं है। तो आप इस केस में क्या करोगे, आप इस केस में क्या करोगे जल्दी बताओ।
आप इस केस में क्या करोगे, आप इस केस में फिर दोनों को कंसीडर करोगे। अगर आपके पास एक ऐसा कंक्लूजन आ जाता है जिसमें स्टेटमेंट भी सेम हो और कंक्लूजन भी सेम हो, अगर ऐसा कंक्लूजन आ गया आपके पास, जैसे सम प्लांट इज लीव था और सम प्लांट आर लीव था, आपके पास सेम आ रहा है, इसने डिफरेंस क्या दिया है, इज और आर का डिफरेंस दिया बेसिकली, और यहाँ पे इसने डिफरेंस क्या दिया, इसने एटलीस्ट को हटा दिया। बेसिकली एग्जामिनर ने अपने दिमाग से कुछ चेंजेस कर दिए, उसने ये बोला कि मैंने आपको एग्जैक्ट नहीं दिया, मैंने आपको एग्जैक्ट नहीं दिया, मैंने एटलीस्ट हटा दिया, आर की जगह इज कर दिया, उसका पॉइंट ऑफ व्यू ये था। लेकिन आपको पता है बंद दोनों सही रहे हैं, लेकिन हमारे पास नन ऑफ द अबव वाला ऑप्शन नहीं है, तो आप इस केस में दोनों को सही करोगे, आप इस केस में दोनों को सही करोगे, सही मार्क करोगे। सबको समझ में आ गई? वैष्णवी क्लियर है आपको? एक बार बता दो वैष्णवी, क्लियर हो गया सबको? बताओ एक बार प्लीज, आपको कोई दिक्कत तो नहीं आ रही? नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। देखो इसमें तो पॉसिबिलिटी वाला केस है, दो मिनट देती हूँ, करके देखो आपसे हो रहा है या नहीं हो रहा है, जल्दी से। इसमें उल्टे पुल्टे हैं, देखो वैष्णवी, इसमें उल्टे पुल्टे एलिमेंट्स हैं, आप देखोगे तो। अगर नन होता तो नन को टिक करते, क्योंकि कभी भी जो पूरी स्टेटमेंट होती है वो कंक्लूजन में एज इट इज आ जाए तो सही नहीं होती। आपने बेसिक्स तो सिलॉक्स के पढ़े होंगे ना कहीं ना कहीं से, तो जहां से पढ़े हैं वहां का क्या होता था मेरे को बताओ एक बार। जहां से आपने पढ़ा था कि सिलॉक्स के बेसिस बेसिक्स, वहां से आपने क्या सीखा था कि अगर स्टेटमेंट बिल्कुल सेम और कंक्लूजन सेम हो तो सही होता है गलत होता है? एक बार मेरे को बताओ फटाफट से। देखो कंक्लूजन दोनों पॉजिटिव हैं तो हमें स्टेटमेंट भी ऐसी देखनी पड़ेगी जो पॉजिटिव हो। बोलता है some town being district is a possibility, तो पॉसिबिलिटी वाले केस में इन दोनों में कोई भी नेगेटिव रिलेशन नहीं हो सकता। यहाँ बोलता है नो टाउन इज डिस्ट्रिक्ट, गलत हो जाएगा। नो टाउन इज डिस्ट्रिक्ट और तो कहीं नहीं आ रहा, नहीं आ रहा, ठीक है, ऑप्शन वन तो आपका कैंसिल हो गया। उसके बाद बोलता है some state are district, some state are district, तो नो डिस्ट्रिक्ट का स्टेट भी गलत हो गया, नो डिस्ट्रिक्ट का स्टेट भी गलत हो गया, क्योंकि मुझे कोई ना कोई इनमें पॉजिटिव रिलेशन चाहिए चाहिए मुझे, तो सेकंड गलत हो गया, फोर्थ गलत हो गया, थर्ड और फिफ्थ में से मुझे देखना पड़ेगा, फर्स्ट भी गलत हो गया। थर्ड और फिफ्थ में से देख लेंगे एटलीस्ट सम, अब इसमें उल्टे पुल्टे हैं, देखो इसमें उल्टे पुल्टे आ गए ना। बोलता है all districts are state, some state are town, no town is village. ये थर्ड का बोलता है, फिफ्थ का बोलता है all district are state, some state are villages, no town is villages. इसमें उल्टा पुल्टा ये दोनों चीजें हैं। बोलता है some state are district, some state are district, बाहर से अंदर आएंगे तो सम लगेगा, पहला सही हुआ है। Some town being district is a possibility, some town being district is a possibility, इसको ऐसे कर दो। क्या कोई भी स्टेटमेंट आपकी गलत प्रूव हो रही है? नहीं हो रही, तो ये दोनों सही बनेंगे ऑप्शन नंबर थ्री से। अगर ऑप्शन नंबर थ्री से सही बन रहे हैं तो मतलब आपका फिफ्थ भी सही होगा, फिफ्थ को चेक करने की जरूरत नहीं है।
गलत होता है। विनाश आपने पढ़ा था ना, गलत होता है, इसलिए अगर एग्जामिनेशन में आपके पास नन ऑफ दीज का ऑप्शन नहीं आए तो आप दोनों को टिक करके आना, फिर बायसिज्म मत करना किसी के साथ, ठीक है। हो गया, सबको चारों क्वेश्चन समझ में आए? अगर अभी भी किसी को दिक्कत है तो मुझे बताओ, मैं आपका अभी सारा का सारा डाउट क्लियर कर दूंगी। क्लास के बाद आपका कोई डाउट रहना नहीं चाहिए, है ना। I want कि यहाँ से अगर आप जाओ तो एकदम पूरा सीख के जाओ। मैम रॉकेट मैगजीन का सिलॉग्स का सेट सिक्स क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। काजल आप प्लीज मेरे को व्हाट्सएप नंबर मैंने जो आपको कल दिया था ना उस पर आप मेरे को अपना डाउट सेंड कर दो और अपना नाम पूरा लिख देना काजल झा। आपका आज रात तक डाउट मैं रिजॉल्व कर दूंगी। और बाकी सबके भी जितने बच्चों के डाउट्स आए थे आई होप सभी को अपने आंसर्स मिल गए होंगे। मिल गए थे ना? जिस जिसने मुझे मैसेज किया था मैंने रात को लेट नाइट मैंने कल सबके रिप्लाई कर दिए थे। देखो यहाँ पे फिर से हमारे पास पॉजिटिव स्टेटमेंट है, दैट मींस कंक्लूजन में हमारे पास पॉजिटिविटी ही आनी चाहिए। सम स्वैन आर डक है, सम स्वैन आर डक है तो no swan is a duck कहीं पे नहीं होना चाहिए, no swan is a duck कहीं पे नहीं होना चाहिए, तो यहाँ तो नहीं आ रहा, ठीक है। सम डक इज बर्ड है पॉसिबिलिटी, तो no duck is a bird नहीं होना चाहिए, no duck is a bird नहीं होना चाहिए, नहीं होना चाहिए, नहीं होना चाहिए। वन थ्री और फाइव आपके कैंसिल हो गए, वन थ्री और फाइव, हमें फोर और फाइव चेक करने हैं, ठीक है। सेकंड भी, सेकंड मत चेक करना क्योंकि आपके पास ऑप्शन में अकेला सेकंड नहीं है, आपको सिर्फ फिफ्थ चेक करना है। फोर, फोर भी हमारे पास, अच्छा वन, वन थ्री और फोर कैंसिल हुआ है ना, फाइव कैंसिल नहीं हुआ, सॉरी, वन थ्री और फोर कैंसिल हुआ है। देखेंगे एक बार दोबारा, वन थ्री और फोर, ठीक है। तो आपके पास आंसर बनता क्या, ओनली फाइव। डायग्राम बनाने की जरूरत नहीं पड़ी। क्या सभी ने विदाउट डायग्राम किए थे क्या? क्या सभी ने विदाउट डायग्राम किया था ये वाला? शिल्पी फाइव नंबर स्टेटमेंट एक बार कर दीजिए। शिल्पी आप क्या बोल रहे हो, फाइव नंबर स्टेटमेंट एक बार कर दीजिए, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा है, प्लीज एक बार बताओगे। IBPS PO pre reasoning with timer live mock ले लो क्लास, शाम को कल ली थी मैंने, आप शायद आए नहीं थे, है ना, कल शाम को मैंने क्लास ली थी। शिल्पी अपना डाउट एक बार पूछ लो। तो यहाँ पे आपके विदाउट डायग्राम ही सब चीजें कैंसिल हो गई है। डायग्राम अगर बना के भी देखोगे तो ऑल डक आर स्वैन्स बन जाएगा, सम डक इज क्रो बन जाएगा, no crow is a bird बन जाएगा। पहले आता है some duck being bird is a possibility, कुछ डक बर्ड बन जाए तो पॉसिबिलिटी बन सकती है, कोई बड़ी बात नहीं है क्योंकि इस पूरे का रिलेशन नहीं है इसके साथ, पॉसिबिलिटी बन सकती है। सम स्वैन और डक बाहर से अंदर जाएंगे तो दोनों सही बन रहे हैं, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन में ये बोल रहे हो क्या, स्टेटमेंट फाइव बोल रहे हो मुझे आप? स्टेटमेंट फाइव में देखो बोलता है, स्टेटमेंट फाइव में बोलता है ऑल डिस्ट्रिक्ट आर स्टेट, सारी की सारी डिस्ट्रिक्ट स्टेट है, some state are villages and some town is village. अच्छा मैंने नो टाउन इज विलेज बना दिया क्या? मैंने कौन सी स्टेटमेंट बनाई है ये वाली?
कौन सी कौन सी बनाई है मैंने ये? सम टाउन इज विलेज है ना, तो इसको ऐसे कर दो, नो वाला रिलेशन नहीं है इसके अंदर। तो बोलता है some town, some town being district is a possibility, तो पॉसिबिलिटी बन सकती है, इसको बड़ा कर दो, कोई बड़ी बात नहीं है। सम स्टेट आर डिस्ट्रिक्ट, बाहर से अंदर जाओगे तो बन जाएगा, ठीक है। शिल्पी समझ में आ गया? ये नो वाला नहीं था, सम वाला था, लेकिन क्योंकि बिना डायग्राम के बना तो डायग्राम की नीड ही नहीं बनती। एक बार बता दो शिल्पी, सिलॉग्स और इनइक्वालिटी का था ना कंप्लीट? कंप्लीट भी आ जाएगा बेटा, कंप्लीट आपका एग्जाम होगा, उससे पहले डेफिनेटली मैं आपका मिनी मैराथन लूंगी। शिल्पी आई होप आपका क्लियर हो गया होगा। अगली आपके पास pentagon plus hexagon based concentric seating arrangement है। हिंदी वाले फटाफट से स्क्रीनशॉट लेंगे, इंग्लिश वालों को दो तीन मिनट का टाइम दे रही हूँ, फटाफट से सॉल्व करेंगे। शिल्पी अपना डाउट देख लो, क्लियर हुआ या नहीं हुआ? हो गया क्लियर? ओके। सबके फाइव ऑन फाइव क्वेश्चन सही हुए हैं क्या सिलॉक्स के? रिवर्स सिलॉक्स के क्या सभी के five on five question solve हो गए थे इजीली? बता दो किस किस के सही हुए सारे के सारे क्वेश्चंस, जल्दी से। हो गया, ओके। कंडीशंस नोट करनी है कर लो, बनाना शुरू करना है तो कर लो, और फिर मैं स्टार्ट करवाती हूँ आपको, है ना। आयुषी बोल रही है फाइव ऑन फाइव, अनामिका के five on five. Anamika do you know, मेरी एक बेस्ट फ्रेंड है, उसका नेम भी अनामिका है। <laughs> मैम ये क्या है? ये बेटा पजल है। डर डरो मत कनु, डरना नहीं है। आपका कल शायद मैसेज आया था ना कि मैम मुझसे पजल नहीं बनती, डरना नहीं है, क्योंकि डर गए तो क्वेश्चन आपको ऐसे ऐसे डरा देगा, है ना। डरना नहीं है, डरना नहीं है, रुकना नहीं है, थकना नहीं है, बस आगे बढ़ते रहना है और अपने आप को, अपने पेरेंट्स को प्राउड करना है। ग्यारह लोग हैं जो कि बैठे हैं टू कंसेंट्रिक पॉलीगन टेबल्स में। हर एक पर्सन एक कॉर्नर पे बैठता है। एक हेक्सागोनल टेबल है जो कि एक पेंटागोनल टेबल के अंदर है, मतलब बाहर बनेगा पेंटागन फाइव साइड्स और अंदर बनेगा हेक्सागन सिक्स साइड्स। समझ में आ गया? सारे के सारे सेंटर फेसिंग कर रहे हैं और इनके कुछ different different number of toffees हैं, बाकी की इंफॉर्मेशन हमें दी गई है। One person is sitting in the hexagonal table and the another sitting in the pentagonal table, जो एक एग्जैक्टली uh, ऑपोजिट है। मतलब इनमें एक एक ही ऐसा पेयर है जो एक दूसरे के सामने बैठा है, बाकी नहीं बैठते हैं। यही बोला है, ओनली वन पेयर, सिर्फ एक ही पेयर है जो आमने सामने बैठेगा, बाकी आमने सामने नहीं बैठेंगे। तो सबसे पहले डायग्राम बना लेंगे। इसका डायग्राम कैसे बनेगा देखो, बाहर पेंटागन है, बाहर पेंटागन है, ठीक है, यहाँ तो नहीं बनेगा ना, एक बार दोबारा से बनाते हैं। बन गया पेंटागन। इसके अंदर हेक्सागन, हेक्सागन टेबल है और लेकिन एक ही पेयर आपस में फेस करेगा। मैं इन दोनों को फेस नहीं करा सकती, इन दोनों को फेस नहीं करा सकती, सिर्फ आपस में अंदर वाले ये दोनों ही फेस करेंगे, बाकी फेस नहीं करेंगे। क्या सबको समझ में आ गया? सिर्फ टॉप वाले फेस करेंगे, बाकी फेस, अ, फेस मतलब फेस मतलब ऑपोजिट नहीं बैठेंगे, बैठेंगे तो सही फेस, सॉरी मैंने फेस वर्ड यूज किया, ऑपोजिट बैठेगा सिर्फ एक पेयर, बाकी पेयर नहीं बैठेंगे ऑपोजिट, ठीक है। तो देख लो बाकी कोई भी ऑपोजिट नहीं है और सभी इनसाइड द सेंटर। आप इसको ऑपोजिट मत लेना क्योंकि ऑपोजिट नहीं आएँगे, बस डायग्राम में इस तरीके से बनाया गया है, ऑपोजिट नहीं आएँगे, ठीक है। आप इसका डायग्राम थोड़ा अलग भी बना सकते हो, लेकिन इतना कोई फर्क नहीं पड़ेगा अगर आपको पता है सिर्फ यही वाला पेयर आपस में सामने बैठेगा। सबका डायग्राम सही बना एक बार बता देंगे फटाफट से। डायग्राम वैष्णवी समझ में आ गया? डायग्राम बोलता है क्या, देखो C sits second to the left of the one who gets number of top toffees which a, which is a multiple of 5. Multiple of 5 हमारे पास यहाँ पे दो टॉफीज है, 25 और 35. 25 के या फिर 35 के सेकंड टू द लेफ्ट में कौन बैठा है? C। एक बार हम 25 या 35 को ले लेते हैं बाहर, इसके सेकंड टू द लेफ्ट में बैठ, बैठ जाएगा C, और एक बार इसको ले लेते हैं अंदर क्योंकि मुझे नहीं पता कौन से टेबल में बैठा है। सेकंड टू द लेफ्ट में बैठ जाएगा C। सबको समझ में आ गई? C sits second to the one, जिसके पास कितनी टॉफीज है? मल्टीपल ऑफ 5, मल्टीपल ऑफ 5 हमारे पास दो ही बनते हैं। K sits second to the right of the one who sits fourth to the left of E। आगे बोलता है E sits exactly opposite to C, E exactly opposite बैठा है। यहाँ पे देखो एग्जैक्टली ऑपोजिट अगर मुझे बिठाना है तो मेरे पास एक ही पेयर बनेगा, यही बोला था ना, only one pair sit exactly opposite to each other. तो मतलब इसको आप चेंज कर दो क्योंकि सी और ई को हमें इस तरफ डालना पड़ेगा। समझ में आ गया यहाँ से क्यों चेंज होगा? सी और ई, सी और ई यहाँ पे डालेंगे और 25 और 35 वाला यहाँ आ जाएगा। एग्जैक्टली ऑपोजिट एक ही पेयर बैठा है तो ई यहाँ पे आ जाएगा। सबको समझ में आ गया? और ई जो है वो किसके सेकंड टू द राइट में बैठता है? K sits second to the right of the one who sits fourth to the left of E. E के fourth to the left 1 2 3 4, इसके सेकंड टू द राइट 1 2 यहाँ पे बैठेगा के। यहाँ से फोर्थ टू द लेफ्ट काउंट करो 1 2 3 4 और इसके सेकंड टू द राइट बैठ गया के। यहाँ से फोर्थ टू द लेफ्ट तो 1 2 3 4, इसके सेकंड टू द राइट 1 2 यहाँ पे बैठ जाएगा के। सबको समझ में आ गया? सी और डी जो है वो जे के एडजेसेंट नहीं है, मतलब यहाँ पे जे नहीं आएगा। और देख लेंगे हम लोग साइड में लिख देते हैं सी और डी जे के नेबर नहीं है, ठीक है। आगे देखो, I and the one who gets 24 toffees are not sitting on the same table. I और 24 वाला डिफरेंट टेबल पे है, डिफरेंट टेबल। जो मेरे को समझ नहीं आता वो मैं साइड में नोट डाउन कर लूंगी। K and C are not sitting on the same table. K और C जो है सेम टेबल पे नहीं बैठे, तो सेम पे तो नहीं बैठ रहे हैं, देख लो अलग अलग टेबल पे ही बैठे हैं। F who gets 31 toffees sits adjacent to K, लेकिन E के एडजेसेंट नहीं है। F K के एडजेसेंट है लेकिन E के एडजेसेंट नहीं है। K के एडजेसेंट यहाँ पे नहीं बैठ सकता क्योंकि E के पास में है, तो F आ जाएगा यहाँ पे। लेकिन F को कितनी टॉफीज मिलती है? 31, तो 31 डाल देंगे यहाँ पे। क्लियर? इधर देख लो K के एडजेसेंट यहाँ नहीं, यहाँ पे बैठ जाएगा F 31। सबको समझ में आ गया? यहां तक किसी को डाउट है एक बार बता दो प्लीज, किसी को डाउट है तो बता दो। आगे देखो, J who gets an even number of toffees sits third to the right of G। जिसके पास 39 टॉफीज है तो G के थर्ड टू द राइट बैठता है J। G के पास 39 है और J के पास इवन होंगी। J जो है C और D के पास नहीं बैठेगा, ठीक है। आगे पढ़ लेते हैं। A sit second to the left of H who gets 5 toffees more than J। H के सेकंड टू द लेफ्ट में A बैठता है और H को J से 5 टॉफीज ज्यादा मिलती हैं। H को J से 5 टॉफीज ज्यादा मिलती हैं। अगर मैं 5 का डिफरेंस देखूं तो 8 प्लस 5 13 होता है, 13 प्लस 5 18 नहीं है, 16 प्लस 5 21। हम पेयरिंग बनाएंगे कि क्या क्या केसेस बन सकते हैं H और J के। 21 प्लस 5 26 नहीं है, 24 प्लस 5 29 नहीं है, 25 30 नहीं है और 27 प्लस 5 32 नहीं है, 28 प्लस 5 33 भी नहीं है, 31 प्लस 5 36 भी नहीं है। आपके पास दो पेयर, दो पेयर बनते हैं 8 13 और 16 21। दैट मीन्स H या तो हो सकता है 13 जब ए, J होगा 8, H या तो हो सकता है 21 जब J होगा 16। क्या सभी को समझ में आ गई? बता दो एक बार, क्या सबको समझ में आ गई इतनी बात? आगे बढ़ेंगे। A sits in the pentagonal table, A pentagonal table में बैठता है और odd prime number of toffees है उसके पास। ऑड प्राइम नंबर हमारे पास यहाँ पे 13 हो जाएगा और कौन सा होगा देखो 31 हो जाएगा। 13 और 31, 31 इसलिए नहीं हो सकता क्योंकि F के पास ऑलरेडी 31 टॉफीज है तो A के पास नहीं होगा। A का नंबर अगर 13 आ गया, A का नंबर अगर 13 आ गया तो H का कितना आ जाएगा 21 और J का कितना आ जाएगा 16। सबको समझ में आ गई? सबको समझ में आ गई? बता दो एक बार फटाफट से। मैम G और J के बीच में दो पर्सन होंगे ना, G और J के बीच में, अच्छा दो पर्सन है क्या, एक बार मैं देख लेती हूँ दोबारा। आ, Third, J sits third to the right of G. हाँ, दो पर्सन होंगे, ठीक है, दो होंगे ना, देख लो, हो गया। आशीष रिपीट क्या करना है एक बार मुझे बताओ यार, मैं बिल्कुल बेसिक से तो आपको करा रही हूँ, आई होप आपको कोई डाउट नहीं होना चाहिए। अब इतना रिपीट करूंगी तो चलेगा नहीं ना, एक बार क्वेश्चन बना लेते हैं फिर रिपीट कर दूंगी। ए जो बैठता है पेंटागनल टेबल में बैठता है और एच के सेकंड टू द लेफ्ट है। देखो पेंटागनल मतलब बाहर बैठेगा, एच के सेकंड टू द लेफ्ट में बैठेगा, एच के सेकंड टू द लेफ्ट में ए नहीं आ सकता, एच के सेकंड टू द लेफ्ट में ए आ सकता है और एच यहां तो नहीं बैठ सकता, एच के सेकंड टू द लेफ्ट में ए आ सकता है, या तो एच ए यहाँ पे आएगा, या तो यहाँ पे आएगा, या तो यहाँ पे आएगा, इस तरीके से आएगा। ए के बारे में कोई और इंफॉर्मेशन थी हमारे पास? ए के बारे में कोई और इंफॉर्मेशन नहीं थी। यहाँ पे अगर मुझे बिठाना है तो एच और ए यहीं पे आएंगे, जिसमें एच के सेकंड टू द लेफ्ट में बैठ जाएगा ए। ए के पास है कितनी? थर्टीन, और एच के पास है ट्वेंटी वन। ठीक है, ये हम लोग बाद में देखते हैं, अगर हो सकेगा तो इसी में कंसीडर कर लेंगे इसको। I and the one who gets eight toffees are sitting adjacent to each other. I और एट वाले एक दूसरे के नेबर्स हैं, इसको हटा देते हैं थोड़ा। आई और एट वाला एक दूसरे के नेबर हैं, clear? I and the one are sitting adjacent to each other. J और ए जो है के के एडजेसेंट नहीं बैठेंगे, जे और ए, ए भी के के एडजेसेंट नहीं बैठेगा और इस केस में ए कहीं पे और नहीं बैठ सकता। दैट मींस ये वाला केस पूरा का पूरा कैंसिल हो गया, क्योंकि ए के के एडजेसेंट नहीं बैठ सकता और कोई केस बन नहीं रहा था। ए के के एडजेसेंट नहीं बैठेगा कोई बात नहीं, जे के एडजेसेंट भी नहीं बैठेगा तो जे तो यहाँ नहीं आएगा। क्लियर? ए का भी मुझे कुछ पता नहीं चला, कोई बात नहीं। मुझे जी और जे को डालना है तो जी और जे डेफिनेटली आउटर सर्कल में तो आ नहीं सकते, नहीं आ सकते ना, इनर सर्कल में ही डालने पड़ेंगे। लेकिन बाकी का क्वेश्चन कंप्लीट कर लेते हैं। के को चार टॉफीज ज्यादा मिलती है सी से, सी से चार टॉफीज ज्यादा मिलेंगी, तो मेरे पास ट्वेंटी वन यूज हो चुका है, थर्टीन यूज हो चुका है, थर्टी वन भी यूज हो गया, और कौन सा यूज हुआ, सिक्सटीन भी यूज हो गया। अब मेरे को डिफरेंस देखना है चार का, चार का डिफरेंस देखना है जिसमें जे और ए, के को जो टॉफीज हैं सी से चार ज्यादा मिलती हैं। चार करेंगे बारह नहीं है, चार करेंगे अट्ठाईस आ जाएगी, देखो और कोई नहीं बन रहा। तो मेरे पास के के पास हो जाएंगी टॉफीज ट्वेंटी एट, के के पास हो जाएंगे ट्वेंटी एट और सी के पास हो जाएंगे ट्वेंटी फोर। सबको समझ में आ गया? के के पास ट्वेंटी एट, सी के पास ट्वेंटी फोर, ये तो कैंसिल ही कर दो एक बार। उसके बाद बोलता है ए और जी जो है सेम टेबल पे नहीं बैठेंगे, ए और जी, ए और जी सेम टेबल पे नहीं बैठेंगे, तो जी हमारा, जी हमारा किस में आ जाएगा, हेक्सागोनल टेबल में आ जाएगा।
क्योंकि ए पेंटागोनल टेबल में बैठा है। One person sit between 24 and D, जो जिसको 27 टॉफीज मिलती हैं, डी को 27 मिलेंगे। 24 और, अ, डी के बीच में एक पर्सन है, इधर से छोड़ूँगी एक पर्सन नहीं आएगा, इधर से छोड़ूँगी डी यहाँ पे बैठ जाएगा, डी यहाँ पे बैठ जाएगा। देखो 27, एच और ए का भी कर दो, एच और ए का भी कर देंगे। एच के सेकंड टू द लेफ्ट में कौन है, एच के सेकंड टू द लेफ्ट में कौन है, ए। एच के पास थी 21 टॉफीज और ए के पास थी 13 टॉफीज। क्लियर है? पेंटागोनल टेबल हमारा पूरा हो चुका है। आगे बोलता है 13 और 25 वाले सेम टेबल पे बैठेंगे, 13 और 25 वाले सेम टेबल पे बैठेंगे, मतलब 13 वाला पेंटागोनल पे है तो ये भी 25 हो जाएगा, 35 यहाँ से कैंसिल कर दो। सबको क्लियर है? मेरे पास के आ चुका है, मेरे पास एच आ चुका है, जे नहीं आया, ए मैंने यूज कर लिया, सी और डी यूज कर लिया, जे का भी हमें करना बाकी है, तो जे को हम कनेक्ट करेंगे यहाँ से। 24 आया, आ, आई और 24 डिफरेंट टेबल पे है तो आई भी अंदर हो जाएगा, इसको भी हम यूज कर लेते हैं, ठीक है। आई अंदर हो जाएगा क्योंकि 24 के साथ पेंटागोनल टेबल पे नहीं आएगा। बोलता है सी और डी जे के नेबर नहीं है, जे के नेबर सी और डी नहीं है तो जे बाहर तो नहीं आएगा ना, जे तो अंदर आएगा, जे अंदर आएगा तो यहाँ पे जे यहाँ पे भी नहीं आ सकता, जे या तो इधर आएगा या तो इधर आएगा, दो पोजीशन पे जे हमारे पास आ, आ सकता है। जे बैठा है third to the right of G, G को यहाँ डालेंगे एक दो, जी को यहाँ डालेंगे एक दो तीन, जे बन सकता है यहाँ पे, डेफिनेटली बन सकता है। जी को यहाँ डालेंगे तो एक दो तीन नहीं बन सकता, जी को यहाँ डालेंगे एक दो तीन, जे यहाँ नहीं बन सकता, तो डेफिनेटली जी यहाँ पे आ जाएगा। एक ही केस बन रहा है ना, देखो बना के, जी यहाँ पे आ जाएगा तो एक दो तीन, थर्ड टू द राइट में जे यहाँ पे आ जाएगा। जे के पास कितनी है, 16 टॉफीज है। जी के पास मुझे अभी तक पता चल गया 39 टॉफीज है, और जे के पास इवन है तो इवन तो हो गया, इसको कैंसिल कर दो, ये भी हो गया। बचा कौन, आई बच गया ना हमारे पास, ठीक है। ई के पास टॉफीज पता थी क्या हमें, आई और 8 साथ में बैठे हैं, आई और 8 साथ में बैठे हैं तो ई 8 हो जाएगा और आई 35 हो जाएगा। देखो एक बार समझ आ गई सबको? मेरे को बता दो फटाफट से, क्या सबको समझ में आ गई? मैम एग्जैक्टली ऑपोजिट वाली कंडीशन बता दो एक बार। अगर सी और ई एक दूसरे को फेस नहीं कर रहे फिर ई तो कहीं भी बैठ सकता है क्योंकि यहाँ पर कोई भी एक दूसरे को फेस नहीं कर रहा। अविनाश, यहीं पे एग्जामिनर ने आपके साथ ट्रिक खेली थी, मैंने आपको स्टार्टिंग में बोला था कि फेस वर्ड यहाँ पे यूज नहीं करना, फेस का मतलब होता है इस तरीके से इनसाइड और आउटसाइड दोनों बैठे, लेकिन क्वेश्चन की स्टार्टिंग में उसने बोल दिया था कि ऐसा इकलौता एक पेयर है, only one pair of the person is sitting exactly opposite to each other.
सिर्फ एक ही पेयर ऐसा है जो एग्जैक्टली ऑपोजिट बैठा है, बाकी पेयर्स नहीं बैठेंगे। और अगर यहाँ से आपको सिर्फ एक पेयर बिठाना है तो सिर्फ एक पेयर आप यहाँ से बिठाओगे। अगर आपने यहाँ से एग्जैक्टली ऑपोजिट किए तो फिर ये दोनों बन सकते हैं, यहाँ से किए तो आपके पास दो बन सकते हैं, दो पेयर बन सकते हैं। तो आपको यहाँ से नहीं करना, सिर्फ एक करना है, तो आपको ये वाला कॉर्नर लेना पड़ेगा और यहीं पे ई और सी को बिठाना पड़ेगा। अविनाश अब क्लियर है मेरी बात? अविनाश मेरी बात क्लियर है? एक बार बताओ प्लीज जल्दी से। बन गया था पूजा का तो बन गया था। अच्छा यहाँ पे कभी थी ना, आ, क्या नेम था उनका, कनु। कनु आपको डर लग रहा था पजल से, क्या अभी पजल बना के कॉन्फिडेंस आया? बताओ कनु, पजल बना के कॉन्फिडेंस आया या नहीं आया? मैंने आपको less less number of conditions लिखवा के पजल पूरी की पूरी बनाई है। आप कंडीशंस लिखने में अपना टाइम वेस्ट करते हो। अगर दो पॉसिबिलिटीज में बनाओगे ना तो एक तो ऐसी कैंसिल हो जाती है और आपको कम लिखना पड़ता है, है ना। ये वाला मेथड सबको समझ में आया? किस किस को ये वाली पजल बहुत अच्छी लगी फटाफट से बताओ। जिसको अच्छी लगी पॉजिटिविटी बनाएंगे इस सेशन में, रेड हार्ट्स बनाएंगे, थोड़ा प्यार बांटेंगे, और सेशन को लाइक नहीं किया तो फटाफट से करेंगे। इसके पांच क्वेश्चंस हैं, पांचों क्वेश्चंस आप खुद से करेंगे और जिसके आंसर सही होंगे उसके आंसर्स मैं कमेंट सेक्शन में पिन डाउन कर दूंगी, ठीक है। देख लो पांचों क्वेश्चन, ब्लर तो नहीं हो रहा? जी मैम, जी मैम, जी मैम, ओके। मजा आया या नहीं आया? मजा आया या नहीं आया? पांचों आंसर्स मेरे को कमेंट सेक्शन में चाहिए, जिसका सही होगा मैं पिन कर दूंगी, तो आप अपना मैच कर लेना। अच्छी थी ना पजल? मस्त मस्त। आपके कमेंट्स पढ़ के मुझे मजा आ जाता है यार। 25 35 कैसे फिक्स हुआ देखो, बता देती हूँ। इसने यहाँ पे एक कंडीशन दी थी कि जो 25 और 13 वाला है वो सेम टेबल पे बैठेंगे। लास्ट कंडीशन देखो, 13 ऑलरेडी था तो यहाँ पे 25 हम लोगों ने ले लिया और 35 को अंदर डाल दिया। अच्छा ये वाला पर्सन भी नहीं लिखा ना मैंने, ये पर्सन कौन था? बी था। 25 और 13 सेम टेबल पे होंगे तो वो पेंटागोनल पे बन जाएंगे और 35 अंदर हेक्सागोनल पे बन जाएगा। रविंदर क्लियर है क्या? नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे अब, डिस्टेंस डायरेक्शन का, डिग्री बेस्ड है, डिग्री बेस्ड है, करने में मजा आएगा। 2-3 मिनट दे रही हूँ, क्वेश्चन करो फिर मैं आपको आंसर करवाती हूँ इसका। कौन सा क्वेश्चन दिखाऊं पूजा? क्वेश्चंस दिखा तो दिए थे आपको पहले। सारी मेंस की क्लास रिवाइज करनी चाहिए क्या? अगर आपने मेंस की क्लास बहुत अच्छे से डेली बेसिस पे करी है ना, तो मैं आपको हमेशा से ये कहती हूँ कि आप डेली जो क्लास करते हो ना मेरी, उसको शाम को एक बार फिर से बना लिया करो उसी क्लास को, और फिर उसको करने की जरूरत नहीं है, आप रॉकेट मैगजीन से प्रैक्टिस करो, ठीक है।
कोई डाउट है तो पूछ लो। फिफ्थ क्वेश्चन दिखाऊं? ये लो जी, ऑड वन आउट देख लिया पूजा? चलो अब क्वेश्चन करते हैं ना, ज्यादा देर नहीं लगाएंगे। अरुण स्टार्ट करता है पी पॉइंट से मूव करने के लिए टुवर्ड्स ईस्ट। हमारे पास दो पर्सन है, अरुण और अरुण। तो सबसे पहले अरुण का बना देते हैं। पी पॉइंट से ईस्ट पे मूव करता है nine kilometre to reach point Q. P point से नाइन किलोमीटर क्यू पे जाता है, ठीक है। क्यू से राइट टर्न लेता है तीन मीटर पे, तीन किलोमीटर पे राइट टर्न लिया, तीन किलोमीटर पे पहुंच जाता है आर पे। अब ये 135 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज चलता है। देखो एंटी क्लॉकवाइज, आपको यहाँ पे क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज समझना पड़ेगा। अगर वो साउथ की डायरेक्शन, अगर वो नॉर्थ जा रहा है तो आप ऐसे खड़े हो जाओ, अगर वो साउथ जा रहा है तो आप ऐसे खड़े हो जाएंगे, ठीक है, सामने, मतलब साउथ है नीचे, आपको नीचे देख के डायरेक्शंस बनानी है। साउथ वो जा रहा था, ठीक है, साउथ जा रहा था। अब उसने एंटी क्लॉकवाइज कितना किया, 135 डिग्री, मतलब 90 डिग्री से ज्यादा है। क्लॉकवाइज कैसा होता है, घड़ी कैसे चलती है, घड़ी ऐसे चलती है, घड़ी ऐसे चलेगी ना। अगर इसके अकॉर्डिंग देखूं तो मेरे पास घड़ी ऐसे चलेगी इस तरीके से, क्योंकि ये साउथ डायरेक्शन है तो इसका क्लॉकवाइज हमें 90 डिग्री से बनाना पड़ता है, इसको हमें 90 डिग्री से बनाना पड़ेगा। देखो क्योंकि ये साउथ डायरेक्शन है तो उल्टे पुल्टे हो जाते हैं ना, उल्टे पुल्टे होंगे। अगर मुझे 90 डिग्री बनाना है, अगर मुझे 90 डिग्री बनाना है तो मेरी क्लॉक ऐसे चलेगी, क्लॉक ऐसे चलेगी, मतलब 90 डिग्री यहाँ पे बनेगा। बताओ 90 डिग्री सबको समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा? यहाँ पे क्लॉकवाइज का 90 डिग्री बनेगा या नहीं बनेगा? क्योंकि क्लॉक हमारी ऐसे चली। उसने बोला एंटी क्लॉकवाइज, उसने क्या बोला, anti clockwise. Anti clockwise में क्लॉक उल्टी चला दो, ऐसे चलेगी, 90 डिग्री बना एंटी क्लॉकवाइज। 90 से 45 और ऊपर बनाना है, लो जी 90 से मैंने 45 और ऊपर बना दिया, ये 90 डिग्री बनाया, ये 45 और बना दिया, टोटल कितना हो जाएगा मेरे पास 135 एंटी क्लॉकवाइज। मुझे एंटी क्लॉकवाइज बनाना है। क्या सभी को समझ में आया या नहीं आया? सारा ही रेज हो गया, कोई बात नहीं, दोबारा बना देते हैं। पी पॉइंट से चलता है 9, क्यू तक 3, उसके बाद एंटी क्लॉकवाइज 5, क्या सबको समझ में आया एंटी क्लॉकवाइज? ठीक है, सबको समझ में आ गया। एंटी क्लॉकवाइज चला तो आपको पीजीटी तो पता है ना, ये एक ट्रायंगल बनता है थ्री फोर फाइव का, पाइथागोरस थ्योरम में ये थ्री फोर फाइव का ट्रायंगल बनता है, सबको पता है ना। तो ट्रायंगल को इसके पास लगा दो, पहुँच जाता है किस पे, पॉइंट आर पे। आर से वो लेता है 135 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज, यहाँ से ये एंटी क्लॉकवाइज हुआ 135 total. Walks for 5 kilometre to reach point S पे पहुँच गया, and then he turns towards north and walks for 8 kilometre. North में जाता है 8 किलोमीटर चला गया to reach reach point T. From there he turns to his left और जाता है 10 किलोमीटर, अपने लेफ्ट में जाता है, अपने लेफ्ट में जाएगा 10 किलोमीटर। अगर वो अपने लेफ्ट में जाएगा, देखो इधर जाएगा ना, लेफ्ट में 10 किलोमीटर जाएगा, तो ये तो हो जाएगा मेरे पास कितना, 4। पाइथागोरस थ्योरम के अकॉर्डिंग 4 हो गया, 4 इधर से कवर किया, 6 इधर से कवर किया, 10 किलोमीटर मेरा कुछ इस तरीके से बन जाएगा, बन जाएगा। बताएँगे एक बार फटाफट से सभी, पहुँच जाएगा पॉइंट यू पे। किसी को कोई दिक्कत आई एंटी क्लॉकवाइज में? सही नहीं बनते आज समझ में आया एंटी क्लॉकवाइज कैसे लेना आपको, 135 कैसे लेना है, सबको समझ में आया? ठीक है। उसके बाद देखो अगला पर्सन है, अगले पर्सन को आपको यहाँ से शुरू नहीं करना, आपको यहाँ से शुरू नहीं करना, उसका ऐसे रफ डायग्राम साइड में बना देंगे। अरुण स्टार्ट मूव करता है west direction from point A, A से वो जाता है वेस्ट, ठीक है, वेस्ट में जाएगा वो, ए से वेस्ट में छह किलोमीटर पे जाएगा, बी पे पहुँच जाएगा। बी से वो लेता है consecutively left and right turn. अब वो ऐसे जा रहा है तो वो लेफ्ट टर्न कुछ इस तरीके से लेगा और फिर वो राइट टर्न कुछ इस तरीके से लेगा। लेफ्ट और राइट उसने टर्न लिया, पहला उसने लेफ्ट टर्न मारा, फिर उसने राइट टर्न मारा, फाइव किलोमीटर का और फोर्टीन किलोमीटर का। सी और डी पे पहुँच जाता है। रफ डायग्राम बनाएँगे, ठीक है। Then he turns toward south, नीचे चला जाता है साउथ में, डी से साउथ में जाएगा इलेवन किलोमीटर, और फाइनली वो लेफ्ट में टर्न करता है, तो उसका लेफ्ट किधर हो जाएगा, इधर। आपके पास अरुल का डायग्राम कुछ इस तरीके का बना, यहाँ पहुँच जाएगा वो यू पे, और हमें यू से कनेक्ट करना है इसको, ठीक है, समझ में आ गई। तो सबसे पहले यू से अगर मुझे कनेक्ट करना है और यू पे अगर वो पहुँचा है सात किलोमीटर लेके, तो मुझे यहाँ से सबसे पहले सात किलोमीटर, मुझे उल्टा डायग्राम बनाना है इसका, ठीक है। यहाँ से सबसे पहले सात किलोमीटर बनाएँगे, ये यहाँ तक तो छह हो गया ना, ये बच जाएगा कितना, तीन, क्योंकि टोटल नौ था। ये तीन यहाँ से बनाया, चार इधर से और बना दिया, ठीक है, ये बन गया सात किलोमीटर। सात किलोमीटर कहाँ तक आया, ये पॉइंट कौन सा था, ई पॉइंट था। मुझे अरुल का उल्टा डायग्राम बनाना है, क्या सभी को समझ में आ गई? इस तरीके से यू से ऐसे ऐसे कनेक्ट करना है। ऊपर जाएगा कितने किलोमीटर पे, ग्यारह पे, ग्यारह पे चला गया। फिर इधर कितने किलोमीटर पे आया था वो? चौदह किलोमीटर पे। तो ये हो जाएगा सात और दस, सात और चार चौदह हो गया। ये सात लिया, इधर से चार ले लिया, चौदह हो गया। यहां से कम करना पड़ेगा ना थोड़ा, देखो इससे थोड़ा कम होगा ना, यहां तक तो सात आ गया, ये छह है तो इससे थोड़ा कम लेंगे, यहां तक आ जाओ, चौदह हो गया, इससे कम। ऊपर जाएंगे कितने किलोमीटर पे? पांच पे, और राइट टर्न उसने लिया था छह पे, तो इधर से मैंने दो और चार, ये यहाँ पे आ जाएगा छह। उल्टा डायग्राम क्या सभी को समझ में आ गया? एक बार बताएंगे फटाफट से। पूजा अग्रवाल, डिग्री में कंफ्यूजन होता है, डिग्री मैंने कैसे बनाई थी देखो, वो ऐसे आ रहा था, उसने बोला एंटी क्लॉकवाइज। सबसे पहले क्लॉक हमारी कैसे चलती है? क्लॉक हमारी ऐसे चलती है, इसके अकॉर्डिंग क्लॉक हमारी कैसे चलेगी? ऐसे चलेगी, मतलब क्लॉकवाइज 135 तो इधर बनता ना, एंटी क्लॉकवाइज क्लॉक उल्टी चला दो, सबसे पहले क्लॉक पे 90 बनाएंगे, उसके बाद 135 बनाएंगे, तो इस तरीके से 135 बनता है उल्टा। क्लॉकवाइज बोलता है तो 135 इधर कहीं बन जाता सीधा। ठीक है, सबको समझ में आ गई? बताओ एक बार, उल्टा डायग्राम समझ में आ गया सबको? सेवन और सेवन लेना पड़ेगा मतलब। दिव्येश आप क्या कह रहे हो, सेवन और सेवन मुझे समझ नहीं आ रहा, देख लो एक बार ना, सबको समझ में आ गया? क्लियर है? ये सेवन था ना, ये देखो ये सेवन था, ये फोर्टीन था, तो फोर्टीन का यहां से मैंने तोड़ा इसको, इसको तोड़ा दो और चार में, लो जी ये भी दो और चार हो गया, और तोड़ देते हैं ये छह हो जाएगा, नहीं ये छह और चार था ना, तो इसको थोड़ा करते हैं, रुको, छह और चार हो जाएगा ये। अब समझ में आ गया सबको? फोर्टीन वाला समझ नहीं आया, फोर्टीन वाला डिस्टेंस समझ नहीं आया किसी को? समझाती हूँ, दोबारा समझाती हूँ, देखो फोर्टीन वाले डिस्टेंस में क्या बोल रहा है वो, अच्छा सेवन और सेवन, ठीक है ठीक है, समझ गई मैं, समझ गई समझ गई आप क्या कह रहे हो, समझ गई समझ गई। लो जी फोर्टीन और फोर्टीन, सेवन और सेवन लेना पड़ेगा, समझ गई। हमने फोर्टीन नहीं लिया ना पूरा, सेवन और कितना ले लिया था, टू ले लिया था हमने, नाइन ले लिया था, थोड़ा बड़ा बनाना पड़ेगा इसको, माय मिस्टेक, इसको प्लीज सही कर लो यार, गलती से बन गया। लो जी दोबारा बनाए, फोर्टीन थोड़ा आगे जाएगा। यहां से हम हमने फोर्टीन बनाना था, इधर से मैंने सेवन लिया तो मुझे इधर से भी सेवन लेना पड़ेगा। इसको प्लीज रिवाइंड कर लो, थोड़ी सी मिस्टेक हो गई थी क्वेश्चन में, फोर्टीन और फोर्टीन आप सब सब लोग सही बोल रहे हो, ठीक है, थोड़ा सा रिवाइंड कर लो, दोबारा से करवाती हूँ। मेरे को टोटल डिस्टेंस इसका फोर्टीन बनाना है, सात तो मैंने यहाँ से ले लिया, ठीक है, मेरे को सात और लेना है, तो छह ये है, यहां तक छह हो जाएगा, ये सात हो जाएगा, मुझे एक मीटर एक किलोमीटर और लेना, तो मैं एक यहां से ले लूंगी, अब देखो, अब समझ में आ रहा है 14 और 14, हमने वो 14 और 2 ले लिया था गलती से, समझ नहीं आया था मुझे, ठीक है, सिली मिस्टेक हो गई थी। अब ऊपर चले जाते हैं, ऊपर चले जाते हैं कितने मीटर पे, 5 और 14, और यहाँ आ जाते हैं 6 पे, तो 6 तो आगे ही बन जाएगा, ये हो जाएगा E D C B A. अब सही बना, देखो नॉर्थ में नहीं आएगा, थोड़ा आगे आ जाएगा नॉर्थ ईस्ट में। अब चेक कर लो, अब सही बना है, ठीक है। क्वेश्चंस करें। पहला क्वेश्चन बोलता है what is the direction of E with respect to point T. E with respect to point T, तो ई बन जाएगा वेस्ट में, कितने मीटर वेस्ट में, 10 और 7, 17 metre west, option number C. What is the distance between point P and S? अगर पी क्यू एस को हम स्ट्रेट लाइन बना देंगे, पी क्यू एस को हम स्ट्रेट लाइन बना देंगे तो पी और एस का डिस्टेंस देखो ये 9 था और ये पाइथागोरस थ्योरम से 4 आ गया, तो कितना हो गया 13 किलोमीटर। अब सही बना सबका। आगे देखो what is the shortest distance between F and G. अगर जी 6 किलोमीटर ईस्ट में है डी के, जी जो है डी के 6 किलोमीटर ईस्ट में है, 6 किलोमीटर ईस्ट, तो यहाँ पे आ जाएगा, इधर आ जाएगा ई, ठीक है। और बोलता है नहीं जी आएगा ना, and F is 3 kilometre north of E, F is 3 kilometre north of E, E से 3 किलोमीटर नॉर्थ पे एफ है, तो अगर ये 3 है तो ये 8 हो जाएगा, अगर ये छः, छः है तो अपने को डी और किसका फाइंड करना शॉर्टेस्ट डिस्टेंस, एफ और जी का, एफ और जी का, तो यानी कि इसकी बनानी पड़ेगी ऐसे, ये वाला ट्रायंगल बनेगा। देखो आपके पास बेस है 6 का स्क्वायर 36, परपेंडिकुलर है 8 का स्क्वायर 64, तो आपके पास पर ये कितनी आ जाएगी हाइपोटेनियस 10, डिस्टेंस हो जाएगा 10 किलोमीटर्स, ठीक है। तो टाइम तो लगेगा ना, मेंस, मेंस का क्वेश्चन है, मेंस के क्वेश्चन में टाइम नहीं लगेगा तो किसमें लगेगा। डेटा सफिशिएंसी के आगे 5 क्वेश्चंस हैं, ठीक है, फटाफट से कर लो फिर सेशन को एंड करेंगे। यहाँ पे आपको देखना है कि कौन सी स्टेटमेंट से आंसर आ रहा है। पहली अगर स्टेटमेंट में देखूं यहाँ पे तो 8 पर्सन बैठे हैं P to W sitting in a circular table. हमें देखना स्टेटमेंट 1 से आंसर आ रहा है, 2 से आ रहा है, दोनों से आ रहा है, दोनों से नहीं आ रहा है। 8 पर्सन बैठेंगे। स्टेटमेंट 1 हमें क्या बोलती है, 2 person sitting between S and U, S और यू यहाँ पे 2 छोड़ दिया, एस और यू यहाँ पे 2 छोड़ दिया। W sit second to the left of U, W second to the left of U बैठ जाएगा। ये स्टेटमेंट 1 से बना रही हूँ। T sits opposite to R, तो ऑपोजिट टू आर यहाँ, यहाँ तो नहीं बैठ सकता, यहाँ पे भी नहीं, यहाँ पे भी नहीं। टी और आर यहाँ पे बैठेंगे, मुझे नहीं पता किधर बैठेंगे। टी और आर यहाँ पे बैठ जाएँगे और कोई भी पेयर नहीं बनेगा। V sit third to the right of Q, Q के थर्ड टू द राइट में कौन है, वी।
क्यू डालेंगे तो वन टू थ्री वी बन जाएगा, और क्यू डालेंगे तो वन टू थ्री वी नहीं बनेगा, क्यू डालेंगे तो वन टू थ्री वी नहीं बनेगा, यहाँ पे वी आ जाएगा, तो एस हमारा नीचे आ गया, ठीक है। यहाँ से अगर हम लोग क्यू और वी को डालना चाहेंगे तो क्यू को यहाँ डाला तो एक दो तीन वी बन जाएगा, और कोई भी जगह इसके लिए बनेगी क्या? क्यू को यहाँ डालेंगे तो एक दो तीन वी यहाँ पे बन जाएगा, इस तरीके से। देखो ऐसा कुछ बन रहा है, तो वी और क्यू मुझे नहीं पता। Who sits third to the left of S, S के एक दो तीन पे कौन बैठा है? इधर से मैं अंदाजा लगा पा रही हूँ, और इधर से एक दो तीन यहाँ पे यू बैठेगा ना, इन दोनों से आंसर मेरा क्या आ रहा है, डिफरेंट आ रहा है। इधर से तो मेरा आंसर यू आ रहा है और इधर से कुछ और आ रहा है, तो दैट मीन स्टेटमेंट वन से आंसर नहीं निकल पा रहा है। स्टेटमेंट टू यूज करेंगे हम लोग, आठ लोग बना लेंगे। W sits third to the left of R, R के वन टू थ्री पे डब्ल्यू डाल दिया, ठीक है। Two person between R and P, यहां से दो छोड़े तो पी नहीं आ सकता, यहां से दो छोड़े पी यहाँ पे आ जाएगा। As many between P and V as between V and U, तो वी इसका मिड पॉइंट हो जाएगा, P and V, V and U ऐसे बन सकता है। और अगर मैं दो छोड़ दूं तो वी, दो छोड़ दूं तो यू, ऐसे भी बन सकता है ना। पी एंड वी, दो छोड़े तो वी आ गया, वी से दो छोड़े तो यू आ गया। जितने पी और वी के बीच में है उतने ही वी और यू के बीच में है, तो दो केसेस मेरे पास बन जाएंगे। Only one person between T and S who is sitting adjacent to V, adjacent to V, तो ये वाला तो केस ही कैंसिल हो गया। वी के एडजेसेंट अगर ये है तो only one person between T and S, T और एस यहाँ से तो बन नहीं रहा ना, दोबारा से देखते हैं। S who is sitting adjacent to V, ठीक है। पी और अगर मैं वी यहाँ से बना दूं, इसको थोड़ा सा चेंज और करते हैं, एक और यहाँ पे हमारे पास बन सकता है, एक और बन सकता है। देखो अगर मैं P का एक छोड़ के V यहाँ पे बना दूं, V का एक छोड़ के नहीं बन सकता। अगर मैं P के दो छोड़ के V यहाँ पे बना दूं तो V के दो छोड़ के U यहाँ पे नहीं बन सकता। अगर मैं P का V यहाँ पे बना दूं, U यहाँ पे नहीं बन सकता। और, और क्या बनेगा, P के दो छोड़ के यहाँ पे V बन गया, P and V, V and U था ना, और V के दो छोड़ के U, और U के साथ बैठता है S के साथ बैठता है V, और S और T में एक पर्सन है, तो यहाँ से तो एक पर्सन बन नहीं रहा ना। देखो यार मिस्टेक कहाँ पे हो रही है, देखोगे क्या, W T P, W T P, T P, ठीक है। अच्छा S आपने यहाँ डाला, S V R Q U, इस तरीके से बनाया है क्या, W T P S V, मैंने कहाँ से गड़बड़ की, देखती हूँ एक बार दोबारा।
W sits third to the left of R, R के वन टू थ्री, W बैठ गया, ठीक है। Two person between R and P, R और पी के बीच में यहाँ से दो नहीं आ सकते, यहाँ से दो आ गए। As many between P and V as between V and U, P और वी के बीच में जितने हैं उतने ही वी और यू के बीच में हैं, लेकिन वी के साथ मुझे एस को भी बिठाना है, ऐसे ही बिठाना है ना। फेसिंग अवे है क्या? अरे यार क्या हो गया हमसे, क्या हो गया? ये तो ऐसे ही बन जाएगा यार, दोबारा से बना देते हैं। Facing away from the centre है, क्या हो गया? हो जाता है कभी कभी। चलो statement one, rewind, shift delete enter, दोबारा से बनाएंगे। Facing away from the centre है, ठीक है, अवे फ्रॉम द सेंटर हमने स्टेटमेंट वन से बना दिया। सभी लोगों का आंसर आया क्या? सभी लोगों का आंसर आया क्या? आंसर आया तो दोगे फटाफट से। Two persons between S and U, S और यू के बीच में दो पर्सन आ गए, एस और यू के बीच में दो पर्सन आ गए, ठीक है। W sit second to the left of U, second to the left of U यहां से बन जाएगा डब्ल्यू और यहां से बन जाएगा डब्ल्यू, ठीक है। T sits opposite to R, T और आर के लिए यहीं पे जगह बचेगी इन दोनों पे, टी और आर के लिए इन दोनों पे जगह बचेगी। V sits third to the right of Q, Q के थर्ड टू द राइट में वी आ जाएगा। क्यू के वन टू थ्री वी आ सकता है, क्यू के वन टू थ्री वी नहीं आ सकता, क्यू से वन टू थ्री वी नहीं आ सकता, क्यू से वन टू थ्री वी यहाँ पे भी आ सकता है, तो क्यू और वी मुझे नहीं पता चल रहा। एस के थर्ड टू द लेफ्ट अगर उसने पूछा तो ये वाला पर्सन भी मुझे नहीं पता होगा। दैट मीन स्टेटमेंट वन से आंसर नहीं आ रहा। अब स्टेटमेंट टू से देखेंगे, स्टेटमेंट वन से नहीं आ रहा, सबको समझ में आ गया। स्टेटमेंट टू से देखेंगे फटाफट। देखो स्टेटमेंट टू बोलता है W sits third to the left of R, R के थर्ड टू द लेफ्ट में बैठ जाएगा डब्ल्यू। डब्ल्यू और आर और पी के बीच में दो पर्सन हैं तो पी यहाँ पे आ जाएगा, पी यहाँ पे आ जाएगा। As many between P and V as between V and U, P और वी, वी और यू, दो छोड़ेंगे तो वी, दो छोड़ेंगे तो यू, इस तरीके से आ सकता है। पी और वी, वी और यू यहाँ नहीं बन सकता क्योंकि हमें एस को वी के एडजेसेंट डालना है। S is adjacent to V, S और टी के बीच में एक पर्सन, अब अब यहां से भी एक पर्सन नहीं डल रहा भैया। P and V, V and U, ठीक है, P and V, P and V, यहां से एक छोड़ के वी डालते तो यहां से एक छोड़ के यू डल सकता था क्या? यहां से एक छोड़ के वी डाला, यहां से एक छोड़ के यू डाल दिया, अब बन गया, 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 बन गया।
बन गया क्या? स्टेटमेंट टू से आंसर आ रहा है, ओनली स्टेटमेंट टू। सबको समझ में आ गया? अगला देखेंगे, what is the direction of N with respect to M. सबसे पहले स्टेटमेंट वन से बनाएंगे। N is north of point G, N जो है जी का नॉर्थ है, जी का नॉर्थ है N, which is G जो है वेस्ट में है वी के, वेस्ट में है वी के। L is west of, L is west of N, N के वेस्ट में आ जाएगा L, and north of point M, M के नॉर्थ में। अब एम यहाँ पे भी बन सकता है, एम यहाँ पे भी बन सकता है, मुझे नहीं पता कहाँ पे बनेगा। Q is east of M, Q जो है एम के ईस्ट में है एंड साउथ ऑफ वी, ठीक है, तो ये ऐसे बन जाएगा। बन गया पहला डायग्राम। बोलता है what is the direction of N with respect to M, तो एन हो जाएगा नॉर्थ ईस्ट, क्या हो जाएगा? नॉर्थ ईस्ट। पहले से तो आंसर आ रहा है। दूसरा बना लेंगे, point F is to the north of point P, F is to the north of point P which is west of point S, बना दिया। O is the exact middle point of P and S, तो O यहाँ पे बन जाएगा। N is to the south of S, N is to the south of S, M is to the north of O and south east of F, इस तरीके से M आ जाएगा। तो M की और N की डायरेक्शन यहाँ से भी निकल सकती है, स्टेटमेंट टू से भी आंसर आ रहा है। That means either statement one और statement two is sufficient to answer the question, दोनों ही स्टेटमेंट से आंसर आ रहा है। वेलकम सर, आज क्लास 88 मिनट चलेगी सर, अभी पता नहीं है जितने क्वेश्चंस अभी बाकी है सभी करके ही जाएंगे आज तो, है ना। आपको रक्षाबंधन की ढेर ढेर शुभकाम, ढेरों सारी शुभकामनाएं। भगवान करे कि आपके जीवन में एक बहुत सुंदर कन्या आए और उसके साथ आपकी शादी बहुत जल्दी हो जाए और आप जीवन में बहुत तरक्कियां करो, ठीक है। हैप्पी रक्षाबंधन। अगला देखेंगे, seven person are sitting in a linear facing row. अच्छा, जो लोग पूछ रहे थे ना कि थर्टीन सितंबर को क्या है, तो साक्षात हर्षल सर आ चुके हैं, थर्टीन सितंबर को इनका बर्थडे है, तो सब याद रखना, ठीक है। Seven person are sitting in a linear row facing north, north facing है, मिडिल ऑफ द रो में कौन बैठे? स्टेटमेंट वन क्या बोलती है हमें? वन बोलती है U sits third to the right of T, ठीक है। The number of person sitting to the left of U is one more than the number of person sitting to the right of P. जितने यू के लेफ्ट में है उससे एक ज्यादा पी के राइट में है। यू के लेफ्ट में यहाँ पे चार बनाए तो एक दो तीन, अगर मैं पी के राइट में कितने डालूंगी? दो, तो मेरे पास सात लोग बनते हैं, एक दो तीन चार पांच छह सात, इस तरीके से बन जाएंगे सात लोग। Two person between P and S, तो एक दो एस यहाँ पे बिठा देंगे। उसने पूछा कि मिडल में कौन बैठेगा, तो एक दो तीन चार, एक दो तीन, मिडल में तो यू बैठ रहा है ना, मिडल में यू बैठ जाएगा। The number of person sitting to the left of U is one more than the person sitting to the right of P, ठीक है। And U sits third to the right of T. U बैठेगा क्या मिडल में? बताओ एक बार, यू बैठ जाएगा मिडल में? आगे देखेंगे, two person are sitting between V and Q, V और क्यू के बीच में दो पर्सन बैठेंगे। R sit second to the left of V, And sits at one of the ends, तो ये तो गलत हो जाएगा। तो एक दो तीन चार पाँच छः, छः आ गए, एक और चाहिए। As many between Q and T as between T and P, तो Q और T, T और P, ये तो एक एंड है तो इधर बन जाएगा। Q और T, T और P, मिडल में कौन बैठेगा? मिडल में तो P बैठ जाएगा ना, P बैठ जाएगा, तो इससे भी आंसर आ रहा है, आपका आंसर क्या बन जाएगा? ईदर स्टेटमेंट वन और statement two is sufficient to answer the question. पहली से भी आंसर आ रहा है, दूसरी से भी आ रहा है। <laughs> मिलेगी मिलेगी कन्या, बहुत जल्दी मिलेगी, ठीक है। हो गया? बताओगे एक बार सब लोग, क्या सभी के डेटा सफिशिएंसी के तीनों के तीनों क्वेश्चन सही हो गए हैं? एक क्वेश्चन में तो आप लोगों ने भी मेरी हेल्प की, थैंक यू। ठीक है, तो आज के सेशन में हमने बहुत सारे अच्छे अच्छे सवाल किए। अभी I want कि आप मुझे बताओ कि आपका सबसे आज का फेवरेट क्वेश्चन कौन सा था, आपका फेवरेट क्वेश्चन कौन सा था, आपने कौन सी एक नई अप्रोच इस सेशन में सीखी आज, और आपके कितने मार्क्स आए, सारे के सारे क्वेश्चंस आपके सही हुए या नहीं हुए, जल्दी बताएंगे। ये तीनों चीजें मुझे बताएंगे। सेशन अच्छा अगर आपको लगा है तो इस सेशन के एंड होने के बाद मुझे आपके रिव्यूज चाहिए कमेंट सेक्शन में कि मैम सेशन कैसा था, सेशन बहुत अच्छा था, सेशन में हमें ये चीज़ अच्छी लगी। तो आपके रिव्यूज पढ़ के मुझे भी एक अलग सी मोटिवेशन मिलती है, उसकी वजह से मैं भी रोज़ ऐसी कोशिश करती हूँ कि आपको डेली के डेली बहुत अच्छा कॉन्टेंट प्रोवाइड करूँ। प्रैक्टिस के लिए इस सेशन के बाद आप रॉकेट मैगजीन से प्रैक्टिस कर सकते हो। डेली के आपको दो, दो से तीन पजल्स लगानी है, अगर आप लगा सको, दो, दो भी सफिशिएंट है, और दो से तीन मिसलेनियस के सेट लगाने हैं, ठीक है। ये आपका होमवर्क डेली के लिए रहता है, जितने दिन कर सकते हो करो। मेंस की हमारी सारी की सारी जो पीडीएफ है, रॉकेट पीडीएफ, आप खत्म कर दो, और ये आपको मिलेगी कहाँ पे, हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे, Studyniti ऑफिशियल पे, जिसपे आपको मेंस की तो मैंने दे दी है मैगजीन, रॉकेट मैगजीन, आपको Prelims की भी बहुत जल्दी मिल जाएगी, जिसमें बहुत सारे ढेरों क्वेश्चन होंगे। तो अगर किसी ने ज्वाइन नहीं किया है ग्रुप तो कर लेना। सेशन को लाइक काफी बच्चों ने नहीं किया, करो यार सेशन को लाइक फटाफट से, है ना। सेशन को लाइक नहीं किया, सेशन को लाइक कर दो, रेड हार्ट्स बना दो अगर अच्छा लगा हो तो। रिवर्स लॉग्स वाला कॉन्सेप्ट आज सबको बेस्ट लगा, पजल भी बेस्ट लगी। और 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 अच्छा, रविंदर कह रही है मैम फर्स्ट से कैसे टी पी यू ये भी बन सकता था, देख लेते हैं भैया। T P U, T P U, अच्छा ऐसा बोल रहे हो क्या, फर्स्ट से कैसा बना, ठीक है देख लेते हैं। U sits third to the right of T, number of person sitting to the left of U is one more than number of person to the right of P. Left of U हमारे पास तीन बैठे हैं, तो राइट ऑफ पी भी तो हमारे पास कितने, दो ही बैठेंगे ना। कौन सा क्वेश्चन पूछ रहे हो एक बार बताओगे क्या please? T P U, right of P बोला है ना उसने या लेफ्ट बोला है? जल्दी बताओ। सेकंड वाले में एक का गैप भी तो हो सकता था। सेकंड वाला कौन सा, सेकंड वाला कौन सा पूछ रहे हो, जल्दी बताओ यार। लास्ट क्वेश्चन में फर्स्ट स्टेटमेंट पूछ रहे हो या सेकंड स्टेटमेंट पूछ रहे हो? मैं फिर क्लियर करती हूँ। Thank you, thank you, thank you. Second statement पे टी या पी मिडल, अच्छा ये पूछ रहे हो क्या मुझसे? ठीक है देख लेती हूँ, दोबारा देख लेती हूँ। Two persons are sitting between V and Q, V और क्यू में दो पर्सन्स बैठेंगे, ठीक है। R sit second to the left of V, जो कि एक एंड पे है, तो ये कंडीशन तो कैंसिल होगी। And sits one of the ends, as many person between Q and T as between T and P. Q and T, T and P, आप बोल रहे हो मुझे Q and T, अच्छा आप मेरे को ऐसे बोल रहे हो, ठीक है, आप मुझे ऐसे बोल रहे हो Q and T हो जाए और T और P हो जाए, इस तरीके से बोल रहे हो क्या? इस तरीके से बोल रहे हो क्या? जल्दी बोलो, ऐसे बोल रहे हो? अच्छा हाँ, दोनों केसेस बन रहे हैं ना इसमें, तो इसमें दो केसेस बन रहे हैं ना बच्चा, देखो एक मिनट, और एक ये भी बन रहा है, दो केसेस बन रहे हैं, तो सेकंड से आंसर नहीं आ पा रहा। हाँ सेकंड से आंसर नहीं आ पा रहा, इसलिए दोनों स्टेटमेंट यूज करते हैं हम लोग। फर्स्ट से भी आंसर आ रहा था क्या? फर्स्ट से भी नहीं बन रहा। फर्स्ट से क्या दिक्कत आ रही है? फर्स्ट से क्या दिक्कत आ रही है? सेकंड में तो नहीं बन रहा, सेकंड में दो पॉसिबिलिटीज आ रही हैं। मेरे को फर्स्ट का बताओगे क्या एक बार फिर से? देखते हैं दोबारा से। U sits third to the right of T, T के थर्ड टू द राइट में यू बैठा है। Number of person to the left of U is one more than the number of person to the right of P. Left of U हमने तीन बिठाए तो राइट ऑफ पी दो होने चाहिए। अगर लेफ्ट ऑफ यू मैं चार बिठा दूं तो राइट ऑफ पी मेरे पास तीन होने चाहिए, तो ठीक है। फर्स्ट स्टेटमेंट से भी नहीं आ रहा, फर्स्ट स्टेटमेंट में भी पॉसिबिलिटी बन रही है, दोनों को ज्वाइन कर देते हैं। अगर मैं दोनों को ज्वाइन करूंगी तो कैसे बन जाएगा देखो, U sits third to the right of T, T के एक दो तीन पे यू बन जाएगा, दोनों को ज्वाइन कर देते हैं। Number of persons to the left of U is one more than to the right of P, left of U to the right of P, left of U तो ये तो गलत हो जाएगा। तो बोथ से आंसर आ रहा है, बोथ स्टेटमेंट से आंसर आ रहा है, ऑप्शन नंबर ई। ठीक है, हो गया last question. Shift delete enter करके दोबारा से देख लो, बोथ स्टेटमेंट से आंसर आ रहा है, फर्स्ट और सेकंड से नहीं आ रहा, इधर और का केस नहीं लग रहा।
ठीक है, आई होप आपको आज का सेशन बहुत पसंद आया हो। सेशन पसंद आया हो तो जाने के बाद कमेंट सेक्शन में, अ, लिख के जाना अपने कमेंट्स कि आपको ये सेशन किस तरीके का लगा। एंड आने वाले सेशंस के लिए भी बने रहना। कल जो हमारी क्लास होगी, कल फिर से हमारी क्लास होगी कितने बजे, सभी को याद होना चाहिए, सभी को याद होना चाहिए, 12 बजे क्लास होगी मेंस की हमारी, क्योंकि कल भी हमारे घर पे किसी ने आना गेस्ट ने, तो मैं जल्दी क्लास ले लूंगी। 12 बजे सभी लोग आ जाना, बहुत अच्छे अच्छे लेवल के क्वेश्चंस करेंगे। एंड Prelims की क्लास की भी अपडेट मैं आपको टेलीग्राम ग्रुप पे दे दूंगी, टेलीग्राम ग्रुप पे मिलेगा आपको जो मिलेगा, ठीक है। टेलीग्राम ग्रुप जाके ज्वाइन कर लेना। आई होप आपको अच्छा लगा हो। Definitely I want reviews, I want your likes, I want you to subscribe the channel, ताकि आप डेली क्लासेस में आते रहो। तो आज के लिए इतना ही रहेगा। Uh, stay tuned for the next session. Till then, good luck, stay happy, bye bye, keep learning, keep working hard and make your parents proud. मेरे सभी भाइयों और बहनों को हैप्पी रक्षाबंधन।